Jai Hind, नमस्कार। एक कर्नल कमांडिंग अफसर ने एक सिग्नलमैन सिपाही के कोर्ट मार्शल को तमाशा बना के रख दिया। अब इसके बाद सिग्नलमैन ने लगातार 10 साल चंडीगढ़ AFT में अपनी लड़ाई लड़ी और आखिरकार CO को सबक सिखा ही दिया। आप खबर देख पा रहे हैं, कोर्ट मार्शल की कार्रवाई में तमाशा, AFT ने 10 साल बाद जवान को किया बहाल। सिग्नलमैन हेमंत कुमार का समरी कोर्ट मार्शल अक्टूबर 2013 में हुआ था और उस समय के तत्कालीन कमांडिंग अफसर द्वारा केवल दो घंटे में उसका कोर्ट मार्शल कर दिया। कोर्ट मार्शल प्रोसीडिंग्स में बहुत लंबा समय लगता है, समरी ऑफ एविडेंस होते हैं, ट्रायल्स होता है, विटनेसेस के बयान होते हैं, फिर अप्रूवल के लिए जाता है। लेकिन एक ऐसे कमांडिंग ऑफिसर जिन्होंने दो घंटे में इस कोर्ट मार्शल को फाइनल अंजाम दे दिया। इस तरीके से यदि न्याय मिलने लगा और इतना फास्ट ट्रैक यदि किसी को कोर्ट मार्शल होने लगा तो एक साथ कई कई यूनिटों का कोर्ट मार्शल किया जा सकता है। और ऐसे कर्नल और कमांडिंग अफसर को कहीं बड़े न्यायालय या कोर्ट में जज बिठाना चाहिए जो कि फैसलों को दो घंटों के अंदर निपटा दे। आइए बात करते हैं, पूरी खबर जानते हैं। आर्म्ड फोर्सेस ट्रिब्यूनल ने भारतीय सेना के एक जवान के समरी कोर्ट मार्शल को रद्द कर दिया है और ये पता चलने के बाद उसे बहाल कर दिया है कि मुकदमे में कुछ कदम एक दिखावा थे और आरोपी को निष्पक्ष सुनवाई से वंचित करने के लिए महत्वपूर्ण दस्तावेज तैयार किए गए थे। यानी इस कोर्ट मार्शल में जो भी हुआ था वो केवल एक कोरा दिखावा था और इसके लिए जो डॉक्यूमेंट तैयार किए गए थे वो पूरे फर्जी डॉक्यूमेंट तैयार करके निष्पक्ष सुनवाई से वंचित किया सिग्नलमैन को। नई दिल्ली में न्यायमूर्ति अनु मल्होत्रा और रियर एडमिरल सेवानिवृत्त धीरेन वी की एक AFT पीठ ने सिग्नलमैन हेमंत कुमार के एससीएम को रद्द कर दिया। जो मैंने अभी पहले बताया कि ये चंडीगढ़ AFT ने किया है, चंडीगढ़ AFT नहीं, ये न्यू दिल्ली AFT ब्रांच ने किया है, जिसे अक्टूबर 2013 में seven infantry division signal regiment के उनके तत्कालीन कमांडिंग अफसर कर्नल विकास द्वारा आयोजित किया गया था और उनका नाम था विकास सहगल। मुकदमे के बाद जवान को सेवा से बर्खास्त कर दिया गया था। जवान पर आरोप क्या था कि जवान पर 2010 में जो एनुअल लीव जाने के बाद सेवा से भाग जाने यानी ओएसएल होने के बारे में मुकदमा चलाया जा रहा था। अपनी याचिका में जवान के वकील ने तर्क दिया कि सैनिक ने दो साल से अधिक समय के बाद स्वेच्छा से अपनी यूनिट के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था और उस पर मुकदमा चलाया जाना था, बिना छुट्टी के अनुपस्थित और भगोड़े के रूप में नहीं।
यानी जवान 2010 में एनुअल लीव गया था और उस समय एनुअल लीव से वापस अपनी यूनिट में ज्वाइन नहीं किया, लेकिन दो साल के बाद 2012 में जवान ने यूनिट में सरेंडर कर दिया और उसके ऊपर ओएसएल का जो चार्ज है वो लगाया जाना चाहिए था। आगे वकील ने अदालत को यह भी बताया कि महत्वपूर्ण दस्तावेज ये दर्शाते हैं कि जवान को अपने बचाव के लिए पर्याप्त अवसर ही नहीं दिया गया और जो डॉक्यूमेंट रखे थे वो जाली थे, क्योंकि उनके हस्ताक्षर कोरे कागजों पर ले लिए थे। कोर्ट मार्शल के दौरान CO ने उस सिग्नल मैन के जो हस्ताक्षर है वो ब्लैंक पेपर पे साइन करवा लिए। वकील ने ट्रिब्यूनल को यह भी बताया कि कोर्ट मार्शल दो घंटे से भी कम समय में समाप्त हो गया और सजा सुना दी गई कि आप सेना से बर्खास्त हो। उन्होंने कहा, इस संक्षिप्त अवधि में मुकदमे की सुनवाई तो दूर, मामले का दस्तावेजीकरण भी नहीं किया जा सका। यानी दो घंटे में सुनवाई भी हो गई, समरी ऑफ एविडेंस भी हो गया, ट्रायल भी हो गया, विटनेसेस के बयान भी ले लिए गए और उसको सेवा से बर्खास्त भी कर दिया गया, जबकि इस दो घंटे में कुछ भी नहीं हो सकता। एफटी पीठ ने पाया कि दस्तावेज ये दर्शाते हैं कि आरोपी जवान को कानूनी सहायता के लिए अभियुक्त के मित्र को चुनने की अनुमति दी गई थी, जो एक फर्जीवाड़ा था। यानी इसमें जो विटनेस है, जो अक्यूज्ड होता है, उसको कहा जाता है कि आप अपने पक्ष में किसी विटनेस को ला सकते हो। तो जो विटनेस नियुक्त किया गया वो भी एक फर्जीवाड़ा था, क्योंकि वो विटनेस ही जो कोर्ट मार्शल का एक प्रोसीडिंग्स का एक मेंबर था, जो बोर्ड ऑफ अफसर था उसका एक मेंबर था और उसी अधिकारी को विटनेस बना दिया गया। पीठ को एक दस्तावेज भी मिला जिसमें यह दर्शाया गया कि एक अधिकारी ने अभियुक्त के मित्र की पेशकश की थी, जबकि दूसरे ने उसी अधिकारी को कोर्ट मार्शल के सदस्य के रूप में वर्णित किया था, जो मैंने अभी आपको बताया। अब इसके बाद AFT दिल्ली ने इस कोर्ट मार्शल को रद्द करते हुए सेना से कहा है कि वे जवान को अपना बचाव रखने का उचित अवसर प्रदान करते हुए नए सिरे से सुनवाई कर सकती है। बहाली के बाद भी जवान निलंबित रहेगा। यानी जवान को बहाल तो कर दिया, लेकिन AFT ने कहा कि आप इस पूरे प्रकरण की नए सिरे से सुनवाई करें, आप चाहे तो डॉक्यूमेंट पुराने काम ले सकते हैं, लेकिन जवान को बहाल करना जरूरी है, लेकिन जवान को निलंबित रखा जा सकता है। पीठ ने टिप्पणी की कि इस तथ्य को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि जवान अपनी छुट्टी पर दो साल और तीन महीने तक रुका था और यह जरूरी है कि आवेदक पर फिर से मुकदमा चलाया जाए। पीठ ने कहा कि ये जवान की गलती है कि वो दो साल और तीन महीने अपने घर पर रहा, ओएसएल रहा, जब उसने वापस ज्वाइन कर दिया तो उसके ऊपर मुकदमा चलाया जाना चाहिए, यानी सुनवाई और चार्ज लगाया जाना चाहिए, लेकिन ऐसे चार्ज नहीं कि दो घंटे के अंदर उसके हिसाब का पूरा निपटारा कर दिया जाए, क्योंकि अनुशासन निसंदेह आर्म्ड फोर्सेज के साथ सेवाओं की एक अंतर्निहित पहचान है और इससे समझौता नहीं किया जा सकता। यानी जो गलती की है जवान ने उससे समझौता नहीं किया जा सकता, लेकिन जवान के साथ इतना बुरा बर्ताव भी नहीं किया जा सकता।
आगे पीठ ने कहा, यह आवेदक को प्रतिवादी अधिकारियों द्वारा उसे निलंबित करके और उसके खिलाफ आरोपों के आरोप को फिर से तय करने के चरण से सारांश कोर्ट मार्शल कार्रवाई जारी रखते हुए और उसके अनुसार अपेक्षित अवसर प्रदान करके सेवा में बहाल करने का निर्देश दिया गया है। एफटी आदेश में कहा गया है कि सेना अधिनियम उन्नीस सौ चौपन के रूल एक सौ उनतीस के तहत कानूनी प्रतिनिधित्व पर आरोपी के एक दोस्त की सहायता से निष्पक्ष सुनवाई की जाए, जिसे वह कानून के अनुसार मांग सकता है। यानी जो सिग्नल मैन है जिसका कोर्ट मार्शल हुआ है, वो चाहे तो अपना विटनेस प्रस्तुत कर सकता है और इस बार का, इस बार जो सुनवाई की जाए वो नियमों के मुताबिक की जाए और नियमों और कानूनों को ताक पर रखकर नहीं की जाए। आगे कहा, कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की कार्रवाई से पहले और उसके दौरान दर्ज किए गए बयानों के साथ साथ समरी कोर्ट मार्शल के दौरान समरी कोर्ट मार्शल के रिकॉर्ड भी बरकरार रहेंगे। हालांकि समरी कोर्ट मार्शल के दौरान पहले से जांचे गए गवाहों और उत्तरदाताओं द्वारा पेश किए जाने वाले किसी भी अन्य गवाह से जिरे का अवसर आवेदक को सेना नियम उन्नीस सौ चौपन के नियम एक सौ उनतीस के अनुसार उपलब्ध कराया जाना चाहिए। कहा कि पहले जो कोर्ट मार्शल में जो गवाह और बयान लिए गए हैं उनके साथ साथ यदि जो अक्यूज्ड है सिग्नलमैन उसके द्वारा आगे भी कोई नए विटनेस प्रस्तुत करने की मांग की जाती है तो उसको अनुमति दी जानी चाहिए, ना कि उसका तमाशा बनाकर दो घंटे में ही कोर्ट मार्शल कर दिया जाना चाहिए। तो एक CO के लिए एक बहुत बड़ा तमाचा है और कोर्ट ने जो बड़ी बात कही है कि जो आप नियमों को ताक पर रखकर, यानी नियमों की अनदेखी करते हुए अपनी मन मर्जी से नियम लगाते हुए हर किसी का आप कोर्ट मार्शल कर देते हो तो ऐसा नहीं चलेगा। जो आर्मी एक्ट के मुताबिक जो नियम बनाए गए हैं, कानून बताए गए हैं, आर्मी रूल बनाए गए हैं, उसी के मुताबिक आपको एक्यूज्ड यानी जो आरोपी है उसको हर वो सुविधा या फैसिलिटी मुहैया करानी होगी जो अक्यूज द्वारा मांगा जाता है। तो इस प्रकार एक बहुत ही बड़ी पहल है ये AFT New Delhi principal bench की, जिन्होंने तेरह साल जो 2013 में जिस जवान का कोर्ट मार्शल हो चुका था तो 10 साल के बाद उसको वापस बहाल किया है। अब वो सेना में नौकरी कर पाएगा, लेकिन जब तक अगली ये पूरी सुनवाई पूरी नहीं हो जाती तब तक वो सस्पेंड रहेगा। तो इस प्रकार इस फैसले का वो जवान, इसके साथ साथ हम सब स्वागत करते हैं कि इस प्रकार जो कमांडिंग ऑफिसर्स द्वारा मन मर्जी चला के कानूनों को तोड़ते हुए किसी का कोर्ट मार्शल कर दिया जाता है तो उसके ऊपर आगे ज़रूर लगाम लगेगी। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं और चैनल पर नए हो तो आप Subscribe कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.